कटगरे में IPS जी हाँ लखनों से बड़ी कबर आपको बता रहे हैं जहां IPS अधिकारियों की खिलाफ SIT की जाच पूरी कर ली गई है पांच अधिकारियों पर लगे थे ब्रस्ट चार के आरोब नौजा की पुर्व SSP बैवर कृष्णा ने लगाये थे गे आरोब और इसकी जाच जो है वो पूरी कर ली गई है और SIT जल्दी शासन को सौपेगी जाच की रिपोर्ट तो जाच में क्या कुछ खुलके आएगा सामने वो देखने वाली बात होगी तो लागतार इस मामले पे विवाद बढ़ता ही जा रहा था लगनो आईपेस अधिकारियों के खिलाफ ब्रस्ट चार के आरोब लगे थे और इसकी जो जाच है वो पूरी कर ली गई है तो बड़ी खबर लगना उसे आ रही है तो क्या कड़गर है मैं आईपेस नजर आएंगे पांच अधिकारियों पे जिस तरीके से ब्रस्ट चार के आरोब लगे थे उस आईपेस अधिकारियों के खिलाफ एसाइटी की जाच जो है वो पूरी कर ली गई है पांच अईपेस अधिकारियों के खिलाफ चल रही थे असाइटी की जाच जिस जाच को पूरी कर ली गई है अधिकारियों पर लगे थे ब्रस्ट चार के आरोब नोजा के पुर्व एससपी ब्यावो कृष्ण ने लगाए थे या आरोब SIT जल्दी शासन को रिपोर्ट सौपेगी और इसका पर पर जादा अपडेट के साथ हमारे साथ हमारे समवादा दा लाइफ नरेंद्र यादव लखनों से जड़ेवे लख नरेंद्र आप से जाना चाहेंगे कि जाच पूरी कर ली गई है जाच में क्या कुछ निकल के सामने आए पांस अधिकारियों पे ब्रस्टचार कारों पे क्या कुछ अपडेट है आपके पास देखिए S.I.T. जो जाँच करती है वो गोपनीय जाँच होती है और उसको साषन को सौफ़ेगी, सरकार को सौफ़ेगी इसके बाद साषन थार पर निर्णे लिया जाएगा कि क्या करना है क्या नहीं करना है, जाँच के उपर उपर निर्भर है लेकिन जो जाज थी वो काफी हद तक पूरी हो चुकी है साइटी की जाज 11 जनौरी को कराने का आदेश दिया गया था जिसको लेकर तीन सदस्ये कमेटी गठित की गई थी जिसमें डीजी विजीलेंस हितेश चंद थे जल निगम के एमडी विकास गोठलवाल और आईजी एश्टी अप अमताब यस तीन सदस्ये टीम थी जिसने सभी आरोपी IPS अधिकारियों के बयान दर्ज कर लिये हैं और क्योंकि बैभोकिट जो IPS हैं उन्होंने गंभीर आरोप लगाये थे कि ट्रांस्वर पोश्टिंग में पैसा लिया जाता है और इससे सम्मंधित उन्होंने पत्र लिखा था सरकार को और सासन को जिसने उन्होंने वाटसप चैट भेजा था कुछ आडियो किली भेजी थी और पत्र लिखा था कुछ सुबूत दिये थे इनको इन सभी दस्ता बेजों को SIT ने अपने पास रखकर जाच किया और जो सम्मंधित अधिकारी इसमें फस रहे थे का बयान पूरा दर्ज किया गया है और इस घेरे में जो और अधिकारी आ रहे थे उनका भी बयान दर्ज कर लिया गया है अभी तीन PCS अधिकारियों के बयान दर्ज करने बाकी हैं उमीद की जा रही कि एक सता के भीतर ही यह जाच रिपोर्ट सासन को सौप दी जाएगी ल बिल्कुल तो जाच तो सौपी नहीं है पर जल्द ही जाच जो है वो सौपेंगे पर देखने वाली बात होगी कि क्या कुछ मकदमा इन पे लगता है और क्या कुछ पूरा मामला है जो खुल के सामें आता है बहुत बहुत शुक्रिया नरेंदर तमाम अपडेट के लिए